ये है हमारा chapter twenty natural region of the world का थर्ड पार्ट। ये है चैप्टर ट्वेंटी, ठीक है। चैप्टर ट्वेंटी का पहला लेक्चर है और इसमें हम पढ़ेंगे temperate grassland. Temperate grassland के बारे में पढ़ेंगे। ये क्या है? एक Natural रीजन है पूरे वर्ल्ड का। जैसे इसके पहले हम पढ़े थे ट्रॉपिकल मानसून है, मेडिटेरेनियन रीजन, और क्या पढ़े हैं, हॉट डेजर्ट, ये सब हम पढ़े हैं ना, ठीक है। वैसा ही है, ये भी Natural रीजन है। क्या है? Temperate grassland. इसे हम देखते हैं, इसकी लोकेशन क्या है और इसके एरिया कौन कौन से हैं। Temperate grassland, these grassland are treeless plains found in several part of world. ये जो temperate grassland है, ये जो Natural रीजन है, ये कैसा रीजन है? पूरा प्लेन है, यहाँ पर ट्रीज जो हैं वो बिल्कुल भी नहीं मिलते हैं, ठीक है। इस रीजन में, ट्रॉपिकल ग्रा, grassland रीजन में ट्रीलेस प्लेन्स होते हैं, मतलब एक भी ट्री वहाँ पर आपको नहीं मिलेंगे। In several part of the, बहुत जगह पूरे वर्ल्ड में फैला हुआ है, अपना अलग अलग एरिया, अपना कुछ रीजन है उसका, ठीक है। वहाँ पर क्या है? ट्रीलेस प्लेन है, मतलब वहाँ पर ट्री जो है वहाँ पर नहीं पा, पाए जाते हैं। अब देखते हैं लोकेशन और एरिया, वहाँ की लोकेशन क्या है और एरिया क्या है temperate grassland की। It extends between 40 degree and 55 degree north and south latitude, ठीक है। क्या है? Latitude. Far away from the trade wind और वेस्टर्लीज। ये क्या है? इक्वेटर है, ठीक है। ये क्या हुआ? ये 40 डिग्री और ये 55 डिग्री। 40 से 55 डिग्री के बीच का जो रीजन है, ठीक है, ऐसा नहीं है कि पूरा रीजन 40 डिग्री से 55 डिग्री का पूरा रीजन जितना भी आ रहा हो वो temperate grassland हो, ऐसा नहीं है, ठीक है। कुछ रीजन है, कुछ एरिया है जो temperate grassland में आ रहा है। ये रीजन में क्या है, यहाँ पर ट्रेड विंड और वेस्टर्लीज क्या है? ये ट्रेड विंड और वेस्टर्लीज क्या है? विंड है, ठीक है। यहाँ पर ट्रेड विंड और वेस्टर्लीज बिल्कुल भी नहीं रहती हैं। यहाँ पर ट्रेड विंड और वेस्टर्लीज विंड बिल्कुल भी ब्लो नहीं करती है। नेक्स्ट है, ये क्या हो गई? ये लोकेशन हो गई कि कहाँ से कहाँ पर लाई कर रहा है।
40 डिग्री से 55 डिग्री के बीच में, ठीक है। इसका एरिया देखते हैं। यूरेशिया में स्टेप्स कहते हैं इसको, ठीक है। यूरेशिया में स्टेप्स है temperate grassland. नॉर्थ अमेरिका में क्या है? नॉर्थ अमेरिका में प्रेरीज, साउथ अमेरिका में पैम्पस, अफ्रीका में वेल्ड्स, ऑस्ट्रेलिया में डाउन्स, ठीक है। ये सब नाम है temperate grassland के और ये एरिया है जहाँ जहाँ पर ये ग्रासलैंड्स हैं। समझ में आ रहा है temperate grassland कैसे हैं? ट्रीलेस प्लेन है। लोकेशन क्या है? 40 डिग्री से 55 degree north and south, north and south both latitude में पाए जाते हैं, ठीक है। यहाँ पर ट्रेड विंड और वेस्टर्लीज नहीं रहती हैं, यहाँ पर ट्रेड विंड और वे-, वेस्टर्लीज विंड ब्लो नहीं करती है। नेक्स्ट है एरिया। एरिया यूरेशिया में temperate grassland है स्टेप्स, नॉर्थ अमेरिका में है प्रेरीज, साउथ अमेरिका में क्या है पैम्पस, अफ्रीका में वेल्ड्स एंड ऑस्ट्रेलिया में डाउन्स। यहाँ तक समझ में आ गया। ये क्या था? लोकेशन एंड एरिया। अब हम पढ़ते हैं temperate grassland के क्लाइमेट के बारे में, आप इसे नोट कर लीजिए। temperate grassland का क्लाइमेट कैसा है? Summer temperature can be 38 degree Celsius whereas winter temperature is minus forty degree Celsius. जो वहाँ पर temperate grassland के एरिया में, उस रीजन में समर सीजन में कितना टेम्परेचर रहता है? 38 डिग्री सेल्सियस। कितना? 38 डिग्री सेल्सियस। और विंटर में टेम्परेचर कितना रहता है? माइनस फोर्टी डिग्री सेल्सियस। समझ में आ रहा है? और warm summer with 18 degree Celsius as mean summer temperature. Mean summer temperature मतलब बहुत ज़्यादा ठंडी भी नहीं है, बहुत ज़्यादा गर्मी भी नहीं है। उस टाइम में कितना टेम्परेचर रहता है? 18 डिग्री सेल्सियस, ठीक है। Annual rainfall is 50 centimetre to 90 centimetre. Annual rainfall कितनी है? 50 सेंटीमीटर से 90 सेंटीमीटर के बीच में वहाँ पर रेनफॉल होती है temperate grassland में। Rainfall is falling mostly in summer. ज़्यादातर जो वहाँ पर रेनफॉल होती है वो किस सीज़न में होती है? समर सीज़न में होती है, ठीक है। Winter precipitation is in form of snow. Summer में कैसे हो रही है फॉलिंग? रेनफॉल हो रही है, बारिश के थ्रू हो रही है। और विंटर में प्रेसिपिटेशन कैसे हो रहा है? स्नो के फॉर्म में। समझ में आ रहा है? विंटर में, सॉरी, समर में रेनफॉल हो रही है और विंटर में स्नो फॉल हो रही है।
Local winds are quite strong. वहाँ पर जो लोकल विंड है वो क्या है? स्ट्रॉन्ग विंड है। ठीक है, ये बहुत मतलब बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग नहीं है, लेकिन हल्की सी स्ट्रॉन्ग विंड है। कौन सी? जो वहाँ की temperate grassland के रीजन की लोकल विंड है। समझ में आया क्या है? समर टेम्परेचर कितना है? 38 डिग्री सेल्सियस। विंटर टेम्परेचर कितना है? Minus forty degree Celsius. Mean temperature कितना है? Mean summer temperature 18 degree Celsius. Annual rainfall कितनी है? 50 सेंटीमीटर टू 90 सेंटीमीटर। और रेनफॉल समर में हो रही है, विंटर में स्नोफॉल हो रही है, और लोकल विंड्स क्या है? क्वाइट स्ट्रॉन्ग है। समझ में आ गया? अब हम देखते हैं temperate grassland के वेजिटेशन के बारे में। temperate grassland का वेजिटेशन कैसा है? Trees and large shrubs are absent. Temperate grassland में ट्रीज और श्रब्स वहाँ पर एब्सेंट होते हैं। ट्रीज मतलब पेड़, श्रब्स जो बहुत बड़ी बड़ी घासें होती हैं, जो बहुत बड़ी बड़ी ग्रास होती हैं, वो वहाँ पर प्रेजेंट नहीं होती है। क्या है? एब्सेंट है। कहाँ पर? temperate grassland में tree and shrubs are absent. ठीक है। शॉर्ट ग्रास ग्रो एवरीवेयर, और पूरे जगह में सिर्फ शॉर्ट ग्रास ही ग्रो होती हैं। काफ़ी छोटी छोटी जो ग्रासेस होती हैं वही सिर्फ वहाँ पर ग्रो होती हैं। Areas where rainfall is more than 50 centimetre have a rich carpet of grass suitable for cattle rearing. क्या है? जहाँ पर जिस एरिया में 50 सेंटीमीटर से ज़्यादा रेनफॉल हो रही है, एनुअल रेनफॉल 50 सेंटीमीटर से ज़्यादा हो रही है, वहाँ पर क्या होगा? जो ग्रास है, जो ग्रास है वो काफ़ी ज़्यादा घनी ग्रो होती है, काफ़ी ज़्यादा ग्रास ग्रो होती है। ये है जिसे एक कारपेट की तरह ग्रो होती है। ये पूरा एरिया है और यहाँ पर पूरा लाइन से काफ़ी ज़्यादा घनी क्या है, ग्रासेस ग्रो है। कहाँ पर? जहाँ पर 50 सेंटीमीटर से ज़्यादा रेनफॉल होगी। और ये ग्रास जो है वो सुटेबल है किसके लिए? कैटल रियरिंग, मतलब जो वहाँ के काऊ हैं, काउज, बफेलोज, इन सब के लिए ये ग्रास सुटेबल है। ठीक है।
Areas that receives less than 50 centimeter rainfall have stiff grass which is suitable for grazing only sheep and goats. जिस एरिया में 50 सेंटीमीटर से कम रेनफॉल हो रही है, जिस एरिया में 50 सेंटीमीटर से कम रेनफॉल हो रही है, वहाँ पर क्या होगा, जो ग्रास है वो बहुत घनी नहीं है, बहुत ज़्यादा ग्रास वहाँ पर ग्रो नहीं हो रही है। इस वजह से ये किसके लिए सुटेबल है? सिर्फ शीप और गोट्स के लिए। क्यों? क्योंकि जहाँ पर ज़्यादा रेनफॉल हो रही थी 50 सेंटीमीटर से ज़्यादा, वहाँ पर कैटल रियरिंग के लिए सही है। क्यों? क्योंकि कैटल एनिमल्स जो हैं, जैसे काऊ है, ये सब क्या लार्ज एनिमल्स हैं, इन्हें फूड के लिए ज़्यादा ग्रास चाहिए, ठीक है। इस वजह से जिस एरिया में 50 सेंटीमीटर से ज़्यादा रेनफॉल हो रही है वो एरिया सुटेबल है उनके लिए। लेकिन जहाँ पर कम हो रही है वहाँ पर काफ़ी कम ग्रास ग्रो हो रही है और जो शीप है, गोट्स हैं, वो स्मॉल एनिमल्स हैं, तो इन्हें फूड के लिए बहुत कम ही ग्रास उनके लिए हो जाती है, ठीक है। इस वजह से ये एरिया जहाँ पर 50 सेंटीमीटर से रेनफॉल कम है, उस एरिया में शीप और गोट्स को ग्रेजिंग के लिए सुटेबल एरिया है। Soil of this grassland is deep and dark with fertile upper layers. जो वहाँ की सॉइल है temperate grassland की, वो डीप है और डार्क। डीप मतलब जो उसकी सॉइल की लेयर है वो काफ़ी थिक लेयर है, डार्क सॉइल है, डार्क सॉइल, डार्क सॉइल है और क्या है, फर्टाइल सॉइल है। अपर लेयर ये सॉइल है, ये सॉइल की ये पूरी सॉइल है, ये सॉइल की लेयर है, ये नीचे ये जो अपर लेयर होगी वो लेयर क्या है, फर्टाइल लेयर है। ओनली अपर लेयर जो है सॉइल की वही क्या है, वो फर्टाइल लेयर है। समझ में आया क्या है? वहाँ पर ट्रीज और लार्ज श्रब्स एब्सेंट है, शॉर्ट ग्रास ग्रो होती है सारी जगह पर। जहाँ पर 50 सेंटीमीटर से ज़्यादा रेनफॉल हो रही है वो किस के लिए सुटेबल है, कैटल रियरिंग के लिए। जहाँ पर 50 सेंटीमीटर से लेस रेनफॉल हो रही है वो किसके लिए सुटेबल है, शीप एंड गोट्स के लिए। सॉइल कैसी है, डीप है, डार्क है और क्या है, जो अपर लेयर है वो फर्टाइल लेयर है। यहाँ तक समझ में आया? हम नेक्स्ट पॉइंट्स देखते हैं वेजिटेशन के।
वेजिटेशन का नेक्स्ट पॉइंट क्या है? Few trees such as cotton woods, cotton woods, oaks, willow, ये ग्रो हो रहे हैं कहाँ पर? रिवर वैली में। Few trees such as cottonwoods, oaks, willows grow in river valley and some non-woody plants, especially a few hundred species of flowers, grow among the grasses. Few trees जैसे कॉटन वुड्स है, ओक्स है, विलोज है, ये कहाँ पर ग्रो होते हैं? ये प्लांट्स हैं और ये कहाँ पर ग्रो होते हैं? रिवर वैली में। रिवर वैली, रिवर के किनारे किनारे, और जो वैली है ये है, यहाँ से रिवर निक-, जा रही है ये रास्ते से, ये रिवर वैली में ही क्या निकल रहे हैं? ये प्लांट्स ग्रो हो रहे हैं। And some non woody plants specially a few hundred species of flowers grow among the grass. Temperate grassland region में क्या है, बहुत से हंड्रेड स्पीसीज से भी ज़्यादा फ्लावर्स हैं जो ग्रास के साथ ग्रो करते हैं। ठीक है, क्या है नॉन वुडी प्लांट्स मतलब ऐसे प्लांट्स जिनमें वुड नहीं है, वो ग्रास की तरह ही होते हैं। और क्या है, वहाँ पर हंड्रेड स्पीसीज फ्लावर्स की हैं जो ग्रास के साथ ग्रो करती हैं। सन में आया। ठीक है, हम नेक्स्ट पॉइंट्स देखते हैं। Flowers are, these are grass है, कुछ ग्रास है जैसे पर्पल नीडल ग्रास है, blue grama, buffalo grass and galeata, ये सब कुछ ग्रासेस हैं जो यहाँ पर temperate grassland में फाउंड, फाउंड की जाती हैं, पाई जाती हैं। फ्लावर्स, अब फ्लावर्स हैं जैसे asters, blazing stars, cone flowers और golden rods, sunflower and wild indigos, ये सब कुछ ऐसे फ्लावर्स हैं जो temperate grassland में पाए जाते हैं। ठीक है, सन में आया क्या है, रिवर वैली में, temperate grassland में जो रिवर है, रिवर वैली, उनके साइड में कौ-, कौन से प्लांट ट्री ग्रो हो रहे हैं? कॉटन वुड्स, ओक्स, विलो। ठीक है, और यहाँ पर जो फ्लावर है, नॉन वुडी प्लांट्स जो हैं, बहुत से फ्लावर्स ऐसे होते हैं जिसमें लक-, वुड होती हैं, लेकिन यहाँ पर जो फ्लावर्स पाए जाते हैं वो ग्रास, उनके जो प्लांट्स होते हैं वो ग्रास की तरह होते हैं। ठीक है, और ये यहाँ पर जो फ्लावर्स हैं वो हंड्रेड स्पीसीज से भी ज़्यादा फ्लावर्स की वैरायटी है, स्पीसीज है।
और किसके साथ ग्रो करते हैं? ग्रास के साथ, जो वहाँ पर नॉर्मल ग्रास है उसी के साथ ये ग्रो करते हैं। कुछ ग्रासेस हैं जैसे पर्पल नीडल ग्रास है, ब्लू ग्रामा, बफेलो ग्रास, गैलिटा, ये सब कुछ ग्रासेस हैं। और फ्लावर्स कौन कौन से हैं? Asters, blazing stars, cone flowers, golden rods, sunflower and wild indigos. ये सब कुछ ग्रास के और ये फ्लावर्स के एग्जाम्पल हैं। यहाँ तक समझ में आया ये क्या थी? नेचुरल वेजिटेशन। अब हम देखते हैं वाइल्ड लाइफ के बारे में। इस एरिया में, इस रीजन में एनिमल्स कौन कौन से हैं, temperate grassland के वाइल्ड लाइफ कैसी है, वहाँ पे एनिमल्स कौन कौन से हैं, ये देखते हैं। Most inhabited are hares, mice and other small rodents. Animals हैं जैसे हेयर्स है, माइस है और रॉडेंट्स है, ये सब क्या है? रॉडेंट्स हैं। रॉडेंट्स मतलब ऐसे एनिमल्स जो बहुत ज़्यादा क्या करते हैं, जिसे कहते हैं कतरते हैं, ठीक है। बहुत उनके शार्प टीथ होते हैं, उनके जो टीथ हैं बहुत शार्प होते हैं, इस वजह से क्या करते हैं, ग्रास को या फिर कोई भी चीज़ को बहुत आस ईजिली उन्हें कट करते हैं, ठीक है। ऐसे एनिमल्स को हम रॉडेंट्स कहते हैं। अब क्या है, these animals have sharp teeth, they are able to eat grass easily. वहाँ पर उस जगह पर एनिमल्स, ग्रास बहुत ज़्यादा है, इस वजह से वहाँ पर रॉडेंट्स एनिमल्स पाए जाते हैं। और वो क्या करते हैं, उनके जो टीथ हैं काफ़ी ज़्यादा शार्प होते हैं और इससे वो बहुत ही ईजिली, ग्रास को ईट करते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है, some of the rodents found in North American. North American grassland में कुछ रोडेंट्स पाए जाते हैं, कौन-कौन से? जैसे prairie dogs, mice, rats and ground squirrel. ये क्या है? ये ग्राउंड स्क्वायरल है, ठीक है। कौन से कौन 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 से पाए जाते हैं नॉर्थ अमेरिकन grassland में? Prairie dogs, mice, rats and ground squirrel. Eurasian में, यूरेशियन का grassland क्या था? स्टेप्स था। यहाँ पर कौन से रोडेंट्स पाए जाते हैं? माइस, हैमस्टर्स, गर्बिल्स एंड ससलिक्स, ठीक है। ऑस्ट्रेलिया grassland में, ऑस्ट्रेलियन ग्रासलैंड्स में कौन से पाए जाते हैं? वॉम्बन एंड रेड कंगारू।
समझ में आया क्या है? इस temperate grassland में सबसे ज़्यादा जो एनिमल्स पाए जाते हैं कौन से? हेयर्स, माइस। कहने का मतलब कि इस एरिया में सबसे ज़्यादा रॉडेंट्स एनिमल्स पाए जाते हैं, स्मॉल रॉडेंट्स जो होते हैं, ठीक है। इनके टीथ बहुत शार्प होते हैं, इस वजह से ये ग्रास को बहुत ही ईजिली ईट कर लेते हैं। नेक्स्ट है, नॉर्थ अमेरिका में कौन-कौन से रॉडेंट्स पाए जाते हैं? Prairie dogs, mice, rats and ground squirrel. ये कहाँ के हो गए? नॉर्थ अमेरिकन grassland के। नेक्स्ट है यूरोशियन। यूरोशियन का grassland क्या है? स्टेप्स। और यहाँ पर कौन से रॉडेंट्स पाए जाते हैं? Mice, mice, hamsters, gerbils and susliks. समझ में आया? ऑस्ट्रेलियन grassland में कौन से रॉडेंट्स पाए जाते हैं? वॉम्बेन एंड रैट कंगारू। यहाँ तक समझ में आया? अब हम नेक्स्ट पॉइंट्स देखते हैं वाइल्ड लाइफ के। नेक्स्ट पॉइंट है, in Australia kangaroos and wallabies roam freely. Australia में कंगारू और वेलेबीज जो हैं वो फ्रीली घूमते रहते हैं पूरे एरिया में, ठीक है। Most birds nest on the ground and are not good flyers but have strong and powerful legs. वहाँ पर ऐसे बर्ड्स पाई जाती हैं जो अपने, अ, जो नेस्ट बनाती हैं, जो अपने घोंसले बनाती हैं, वो ग्राउंड में ही बनाती हैं, ठीक है। और क्या है? And are not good flyers. ये ऐसी बर्ड्स वहाँ पर पाई जाती हैं temperate grassland में जो अपना नेस्ट कहाँ पर बनाती हैं? ग्राउंड में बनाती हैं, और वो गुड फ्लायर्स नहीं होती, मतलब वो उड़ नहीं पाती हैं, बहुत अच्छा, बहुत अच्छे से वो उड़ नहीं पाती हैं, ठीक है। लेकिन इनके जो, अ, लेग्स होते हैं वो काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग और पावरफुल लेग्स होते हैं, ठीक है। इस वजह से क्या है, अगर कुछ भी होता है, कोई भी प्रॉब्लम होती है तो ये काफ़ी तेज़ी से भाग सकते हैं, ठीक है। ऑस्ट्रिच ऑफ अफ्रीका, अफ्रीका की बर्ड है ऑस्ट्रिच, साउथ अमेरिकन की रिहा, ऑस्ट्रेलियन की है इम्यू। ये कुछ एग्जाम्पल हैं बर्ड्स के जो temperate grassland में पाए जाते हैं। एनिमल्स कौन से पाए जाते हैं? Small rodents animals, rodents animals पाए जाते हैं, जैसे माइस है, और ग्राउंड स्क्वेरल है, ये सब। और क्या है, बर्ड्स कौन सी पाई जाती हैं? ऐसी बर्ड्स जो अपना नेस्ट कहाँ पर बनाती हैं? ग्राउंड में बनाती हैं, ठीक है। ऑस्ट्रेलिया में kangaroos and wallabies, kangaroos and wallabies freely roam करते रहते हैं, हर जगह फ्रीली घूमते रहते हैं। और वहाँ पे बर्ड्स क्या है, कहाँ पर घोंसला बनाती हैं अपना? ग्राउंड में। वो बहुत अच्छी फ्लायर्स नहीं होती, बहुत अच्छे से वो उड़ नहीं सकती हैं, लेकिन जो उनके लेग्स हैं वो काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग और पावरफुल होते हैं। अफ्रीका की बर्ड है ऑस्ट्रिच, ऑस्ट्रिच पाई जाती है अफ्रीका में, जो temperate grassland का एरिया है। साउथ अमेरिकन में रिहा, ऑस्ट्रेलियन में एम्यू, ये सब कुछ बर्ड्स के एग्जाम्पल हैं। यहाँ तक समझ में आया? ये क्या थी? वाइल्ड लाइफ। अब हम देखते हैं temperate grassland के ह्यूमन एडेप्टेशन के बारे में। temperate grassland का ह्यूमन एडेप्टेशन कैसा है, वहाँ के लोग कौन कौन से हैं? native americans. ये क्या है, जैसे नोमैड्स होते हैं, ट्राइबल पीपल्स हैं, वैसे ही ह्यूमन एडेप्टेशन है temperate grassland का native americans, ये अमेरिका के हैं। Till the end of eighteen century most of the tropical grassland regions of America were under the control of Native Americans. Eighteen century के पहले, एटीन सेंचुरी के पहले जो टाइम था वहाँ तब तक क्या किए हैं native americans ने, जो temperate grassland का रीजन है अमेरिका, अमेरिका में, वहाँ पर native americans का ही पूरा कंट्रोल था। मतलब पूरा जो राज था वहाँ, वहाँ का, अमेरिका का temperate grassland रीजन का, वो किनका था? नेटिव अमेरिकन का, एटीन सेंचुरी से पहले तक का, ठीक है। नेक्स्ट है several of them are nomadic, some were settled. Native Americans में भी कुछ लोग क्या थे, नोमैडिक थे, और कुछ लोग वहीं पे रहते थे। नोमैडिक मतलब जो अपने फूड के लिए या फिर टेम्परेचर के बेसिस पर वो क्या करते थे, अपने प्लेस को छोड़ करके दूसरे एरिया में चले जाते थे, ठीक है, वो नोमैड्स थे। और क्या थे ये, कुछ native americans ऐसे थे जो उस एरिया को छोड़कर दूसरे एरिया में चले जाते थे, टाइम टू टाइम ये चेंज करते थे, ठीक है, अपनी प्लेस से दूसरे प्लेस में मूव करते रहते थे। कुछ native americans ऐसे थे, और कुछ जो native americans थे वो परमानेंटली वहीं पर सेटल्ड थे, ठीक है। Many of them lived only by hunting, gathering and fishing. Others cultivated corns, beans, tobacco and pumpkins.
बहुत से जो नेटिव एनिमल्स थे, सॉरी native americans थे, उसमें से कुछ लोग क्या कैसे थे, कुछ native americans कैसे थे, वो सिर्फ फिशिंग, गैदरिंग, हंटिंग करके ही अपना फूड लेते थे, उसी को ईट करते थे, ठीक है। वो एक तरह से ये कह लें दूसरे एनिमल्स पर, दूसरे दूसरे पर ये डिपेंड थे, ठीक है। और कुछ है, कुछ अमेरिकन्स कैसे थे, native americans, जो खुद से कल्टीवेशन करते थे, ग्रो करते थे, जैसे कॉर्न्स हो गया, बीन्स, टोबैको, पंपकिन्स, ठीक है, दिखाई दे रहा है पंपकिन्स, ये सबको क्या करते हैं, ग्रो करते हैं और इसी को ईट करते हैं, यही इनका फूड था। समझ में आया? नेक्स्ट है bison was most important animals. ये जो बिशन है, ठीक है, बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट एनिमल्स था। इसके मीट को, its meat was smoked and preserved for use in winter. इसके मीट को स्मोक करते थे, मतलब स्मोक्ड मतलब जो इसका मीट था, बिशन एनिमल्स को मार करके इसको जो मीट था इसको पका करके रख लेते थे और इसको विंटर में भी यूज़ करते थे। समझ में आया? क्या है, एटीन सेंचुरी के पहले तक किनका कंट्रोल था अमेरिका में? temperate grassland का जो रीजन है अमेरिका में, वहाँ पे किसका कंट्रोल था? native americans का। और क्या है, कुछ लोग जो थे नेटिव, कुछ native americans थे वो नोमैडिक थे, कुछ वहीं पर परमानेंटली सेटल थे। कुछ native americans क्या करते थे, हंटिंग, गैदरिंग एंड फिशिंग, उनसे अपना फूड लेते थे। और कुछ native americans क्या थे, वो कल्टीवेशन करते थे, जैसे कॉर्न्स है, बीन्स, टोबैको और पंपकिन्स का। temperate grassland में, मतलब अमेरिका में जो temperate grassland का रीजन है, वहाँ पर जो वहाँ के लोगों के लिए बिसन एनिमल सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट था। उसे मार करके जो मीट था उसको पका कर रख लेते थे और उसको विंटर में भी यूज़ करते हैं, ठीक है। हम नेक्स्ट पॉइंट्स देखते हैं इसके। पिछले पॉइंट में हम क्या पढ़े थे, जो बिसन एनिमल्स था उसके मीट को ये लोग प्रिजर्व करते थे विंटर के लिए। और जो ये तो मीट का यूज़ हो गया, जो उसका हेयर था, बिसन एनिमल्स का जो हेयर था, स्किन है, उसका वूल है, उसको क्या करते थे, क्लोथ्स को बनाने में हेल्प करता था वो। उसी से, उसके हेयर से, उसके स्किन से जो वूल है, उनसे क्या बनाते थे? क्लोथ्स बनाते थे। ये बिसन एनिमल से भी और बहुत से जो एनिमल्स हैं, उनके हेयर, स्किन और वूल से क्लोथ्स बनाते थे। Bones were used to make tools. जो एनिमल्स के बोन्स थे वो किसके यूज़ में आते थे, किस चीज़ के यूज़ में? टूल्स को बनाने में यूज़ आते थे। ठीक है। After American War of Independence from 1775 to 1783 and formation of United States of America, the white Americans began to move westward, that is towards prairies. ठीक है, अमेरिकन वॉर हुआ था जब अमेरिका में जब वॉर हुआ था इंडिपेंडेंस का, कब हुआ था? 1775 से 1783 तक ये वॉर चला था। इस वॉर के बाद, इस वॉर के बाद आ, किसका फॉर्मेशन हुआ? यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका का फॉर्मेशन हुआ। ठीक है, पहले किनका रूल था, पूरा कंट्रोल किसके हाथ में था? native americans के। ठीक है, फिर जब इंडिपेंडेंस इंडिपेंडेंस के बाद जब वार हुई, वार के बाद, वॉर कब से कब तक हुई थी? 1775 से 1783। उसके बाद किसका फॉर्मेशन हुआ? यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका का फॉर्मेशन हुआ। तब क्या हुआ, इंडिपेंडेंस के बाद जो वहाँ के वाइट अमेरिकन्स थे वो मूव कर गए किधर? प्रेरीज की तरफ। प्रेरीज कहाँ पर है? प्रेरीज ये कहाँ पर है? नॉर्थ अमेरिका में। प्रेरीज कहाँ पर है? ये नॉर्थ अमेरिका की temperate grassland है। अभी हम पहले पढ़े हैं लोकेशन और एरिया में। ठीक है, और जो वहाँ के उस अमेरिका के जितने भी वाइट अमेरिकन्स थे, जो गोरे लोग थे, वो किधर चले गए? प्रेरीज की तरफ मूव कर गए, मतलब नॉर्थ अमेरिका की तरफ मूव कर गए। ठीक है, White settlers burnt forest, clear the land for cultivation. जो वाइट सेटलर्स थे, मतलब जो वाइट अमेरिकन्स थे, वो क्या किए, यहाँ से मूव करने के बाद वहाँ पर जितने भी फॉरेस्ट, मतलब जो भी फॉरेस्ट वगैरह थे उन्हें बर्न किए और लैंड है उसको क्लियर किए, और क्लियर करने के बाद, लैंड को साफ करने के बाद वहाँ पर कल्टीवेशन करना स्टार्ट कर दिए। ठीक है, समझ में आया क्या है?
एनिमल्स के हेयर, स्किन और वूल से क्लोथ्स बनाते थे, बोन से टूल्स बनाते थे। और इंडिपेंडेंस के बाद 1775 से 1783 तक वॉर चला था अमेरिका में इंडिपेंडेंस के लिए। इंडिपेंडेंस के बाद किसका फॉर्मेशन हुआ? यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका का। और जितने भी वाइट अमेरिकन्स थे वो किधर मूव कर गए? वेस्टवर्ड की तरफ, टूवर्ड्स प्रेरीज, मतलब नॉर्थ अमेरिका की तरफ मूव कर गए। और जो वाइट सेटलर्स थे वो फॉरेस्ट को बर्न करके, वहाँ की लैंड को क्लियर करके कल्टीवेशन स्टार्ट कर दिए। ठीक है, हम नेक्स्ट पॉइंट्स देखते हैं इसके। नेक्स्ट पॉइंट है they ploughed land and sowed corn and wheat. क्या किए? लैंड को साफ किए, उसे क्लियर किए, और जो लैंड थी जैसे प्लेन एरियाज हैं उन्हें प्लॉ किए, ठीक है, उसको मिट्टी में, मिट्टी को क्या किए, उनकी प्लॉ किए मतलब जुताई किए। फिर इसके बाद वहाँ पर कॉर्न और वीट को सोन किए। सोन मतलब वहाँ पर क्रॉप, कॉर्न और वीट की बुआ, बुआई किए, ठीक है। वहाँ पर कॉर्न और वीट ये जो क्रॉप्स हैं इसको वहाँ पर बोया गया और फिर ठीक है, यही क्या था, उनके कल्टीवेशन था। Great Plains were breaking the ground with tractors and disc ploughs. जो ग्रेट प्लेन्स थे, ठीक है, उन्हें कल्ट-, कल्टीवेशन करने के लिए उस, वो जो ग्राउंड थे, प्लेन एरिया है, उसे प्लॉ कैसे करते थे? ट्रैक्टर से या फिर डिस्क प्लॉ से। ट्रैक्टर और डिस्क प्लॉ से प्लॉ किए करते थे ग्राउंड को, ठीक है। When drought, जो ग्रेट प्लेन लैंड्स थी, जो एरिया था वो काफ़ी ज़्यादा, जो वहाँ की सॉइल थी वो काफ़ी ज़्यादा क्या थी, फर्टाइल सॉइल थी। ग्रेट प्लेन्स की जो सॉइल थी वो काफ़ी ज़्यादा फर्टाइल सॉइल थी, ठीक है। When drought struck 1934 to 1937, the soil lose the top soil through wind into dense dust cloud black blizzard. ठीक है, क्या हुआ, 1934 से 1937 तक ड्रॉट आ गया, मतलब सूखा पड़ गया ग्रेट प्लेन्स में। 1934 से 1937 तक वहाँ पर सूखा पड़ गया। सूखा पड़ने की वजह से जो वहाँ की विंड थी, सॉरी जो सॉइल थी वो क्या हो गई, अपर लेयर, वहाँ की जो सॉइल वो अपर लेयर लूज कर दिया, ठीक है। ये सॉइल है, ये लैंड है, ठीक है। अब यहाँ पर सूखा पड़ने की वजह से ये जो अपर लेयर थी उसमें क्रैक्स आ गए, ऐसे लूज हो गई ये, ठीक है, लूज हो गई अपर लेयर। अब क्या हुआ, जब हवा चलेगी, विंड चल रही है, विंड ब्लो कर रही है, तब क्या होगा, ये जो अपर लेयर है ये तो लूज हो गई सॉइल की, तो ये विंड के साथ ही जब विंड ब्लो करेगी तो ये जो अपर लेयर सॉइल की ये भी क्या करेगी, विंड के साथ ही मूव कर जाएगी, ठीक है। और जब विंड चलती थी तब ये बहुत एक डस्ट था, सैंड है मतलब सॉइल है, वो लूज हो गई तो डस्ट की तरह हो गया। और जब विंड चलती थी तो काफ़ी ज़्यादा डेंस डस्ट क्लाउड बनता था, dense dust cloud black blizzard कहते हैं। डेंस डस्ट क्लाउड मतलब जब विंड चलती थी काफ़ी ज़्यादा डस्ट भी विंड के साथ जाती थी, तो ये एक डेंस क्लाउड की तरह फॉर्मेशन हो जाता था, एक डेंस क्लाउड की तरह लगता था, उसे हम ब्लैक ब्लिजार्ड कहते हैं, ठीक है। डेंस क्लाउड काफ़ी ज़्यादा डस्ट थी, विंड के साथ ब्लो कर रही थी, तो वह एक क्लाउड की तरह हमें दिखाई दे रहा था, ठीक है, जो वहाँ के लोग थे। This environmental disaster known as dust bowl tragedy, ये एक एनवायरमेंटल डिजास्टर था। जब कब आया था, 1934 से 1937 में ड्रॉट आया था, सूखा पड़ा था। ये एक एनवायरमेंटल डिजास्टर थी और इसे हम डस्ट बाउल ट्रेजेडी के नाम से जानते हैं, ठीक है। इसे क्या कहते हैं, डस्ट बाउल ट्रेजेडी। समझ में आया क्या है? जो वहाँ के native americans थे प्रेरीज की तरफ मूव कर गए थे और वो कल्टीवेशन के लिए वहाँ की लैंड को प्लॉ करते थे और उसे और उसमें वीट और कॉर्न को ग्रो करते थे। और है ग्रेट प्लेन्स है, उन्हें कैसे प्लॉ करते थे, किसकी हेल्प से, ट्रैक्टर्स और डिस्क प्लॉस की हेल्प से। ड्रॉट स्ट्रक सूखा कब पड़ा था, 1934 से 1937 में। और जो टॉप सॉइल थी, सॉइल की लेयर थी, टॉप सॉइल लूज हो गई और विंड के साथ ये भी मूव कर गई। और ये जब मूव कर रही थी डस्ट पार्टिकल तो एक क्लाउड की तरह दिखाई दे रहा था, एकदम डेंस क्लाउड्स की तरह, और उसे क्या कहते हैं, ब्लैक ब्लिजार्ड, एकदम ब्लैक सा पूरा, ठीक है। और इस डिजास्टर को, ये एक इन्वायरमेंटल डिजास्टर था, सूखा पड़ना, और इस और इसे हम क्या कहते हैं, डस्ट बाउल ट्रेजेडी कहते हैं। ये क्या था native americans का। हम नेक्स्ट ह्यूमन एडेप्टेशन देखते हैं।
नेक्स्ट ह्यूमन एडेप्टेशन क्या है temperate grassland की? The kirghiz. क्या है? The kirghiz. ये कौन से लोग हैं? They are Turkic Mongol people. ये तुर्किक मंगोल पीपल हैं जो कहाँ पर रहते हैं? Mountainous region of Asia. Permanent वहाँ पर नहीं रहते हैं और ये लोग मूव करते रहते हैं, नोमैड्स पीपल हैं, ये मूव करते रहते हैं टाइम टू टाइम। जब इनको, जब इनको खान, इनके फूड के लिए, इनके एनिमल्स जो हैं इनके फूड के लिए या फिर उस टेम्परेचर के हिसाब से ये क्या करते रहते हैं, ये मूव करते रहते हैं एक प्लेस से दूसरे प्लेस में। और रहते कहाँ पर हैं? Turkic, Turkic Mongol people mountainous region of Asia. Asia में जो माउंटेनियस रीजन है, जहाँ पर माउंटेन्स हैं, वहाँ पर ये लोग रहते हैं। Sheep, horses, goats, cattle, Bactrian camels and yaks, ये कुछ एनिमल्स हैं जिसे ये किर्गिज लोग क्या करते हैं, पालते हैं। ठीक है, कौन कौन से? Sheep, sheep, horses, goats, cattle, Bactrian camels and yaks, इन सब एनिमल्स के लोग पालते हैं। Their diet consists of products produced by their animals like cheese, milk and favorite dish made from fermented mare's milk called koumiss. क्या है? जो उनकी डाइट है, जो लोग खाना खाते हैं, जो फूड है, वो ज़्यादातर किससे होता है? जो एनिमल्स प्रोडक्ट है, जो एनिमल्स ये लोग पाल रहे हैं उससे जो प्रोडक्ट निकल रहा है, ठीक है, जो उससे प्रोडक्ट्स बन रहा है उसी को ये लोग अपने डाइट में लेते हैं। जैसे चीज़, मिल्क, ये सब एनिमल्स प्रोडक्ट हैं और ये लोग जो एनिमल्स पालते हैं इन्हीं से ये सब मिल रहा है। And favourite dish made from fermented mare's milk. Mare's milk जो हॉर्स का मिल्क होता है उससे फर, जो उसका फर्मेंटेशन हो जाता है उस मिल्क का, उससे क्या बनता है फिर? कोमिस। कोमिस एक डिश है, एक डिश है, इसको मेयर्स मिल्क से ही बनाया जाता है। ठीक है, ये उनकी फेवरेट डिश थी। Dried dung of animals is used as fuel for cooking. जो ड्राइड डंग्स हैं एनिमल्स के, जो भी एनिमल्स ये लोग पाल रहे हैं, ठीक है, उसका जो ड्राइड डंग है उसको क्या करते हैं, उसको फ्यूल की तरह यूज़ करते हैं। किस पर्पस के लिए? कुकिंग के लिए। ठीक है, क्यों? क्योंकि अभी हम पहले वेजिटेशन में पढ़े हैं कि temperate grassland में ट्रीज फाउंड नहीं होते हैं, वहाँ पर बिल्कुल एक भी ट्रीज वहाँ पर नहीं मिलेंगे, वहाँ पे सिर्फ ग्रास है।
ठीक है, तो इस वजह से वो, अ, वुड को फ्यूल की तरह यूज़ नहीं कर सकते हैं कुकिंग के लिए। इस वजह से एनिमल्स के जो डंग है, ड्राइड डंग, उसी से ये लोग, अ, उसी को फ्यूल की तरह यूज़ करते हैं कुकिंग के लिए। ठीक है, क्या है किर्गिज कौन से लोग हैं? ये तुर्किक मंगोल लोग हैं। ये माउंटेनियस रीजन, एशिया के माउंटेनियस रीजन में रहते हैं। और, अ, एनिमल्स कौन-कौन से पालते हैं? Sheep, horses, goats, cattle, Bactrian camels, yaks, ये एनिमल्स हैं। और ये डाइट में क्या लेते हैं? जो एनिमल्स से ही प्रोडक्ट, अ, हमें मिल, उन्हें मिल रहा है उसी को ये अपने डाइट में लेते हैं, जैसे चीज़ है, मिल्क है। और इनकी फेवरेट डिश है जो मेयर्स मिल्क से बनती है, उसे हम कोमिस कहते हैं। ठीक है, और ड्राइड डंग, एनिमल्स के ड्राइड डंग को फ्यूल की तरह यूज़ करते हैं कुकिंग पर्पज़ के लिए। ये समझ में आया? हम नेक्स्ट पॉइंट्स देखते हैं इसके। नेक्स्ट पॉइंट है they wear sheep skin hats, coats and long boots. ये लोग वियर क्या करते थे? जो शिप की स्किन से, शिप की स्किन से जो हैट्स बनते थे, हैट्स, कोट्स और लॉन्ग बूट्स को वियर करते थे। शिप की स्किन से जो क्लोथ्स बनते थे उसे वियर करते थे, उसे हैट्स बनते हैं उसे वियर करते थे, कोट्स है और लॉन्ग बूट्स को ये लोग वियर करते थे। ठीक है, अदर नोमैडिक कम्युनिटीज़, और जो नोमैडिक कम्युनिटीज़ थी, मतलब और जो, अ, नोमैड्स पीपल थे वो किसमें, अ, रहते थे? टेंट्स में रहते थे। और ये जो टेंट्स था, the tents are usually circular in form which is covered with layers made from wool of the animals. जो और नोमैडिक कम्युनिटीज़ थी वो टेंट्स में रहती थी। ठीक है, और टेंट्स, अ, किस फॉर्म में था? सर्कुलर फॉर्म में था। ठीक है, टेंट्स एक सर्कुलर फॉर्म में था और वो किससे कवर्ड था? जो एनिमल्स से, जो एनिमल्स की वूल थी, जो एनिमल्स की स्किन है, वूल है, उससे उस टेंट को कवर करते थे, उसी से अप-, उस टेंट को बनाते थे। ठीक है, नेक्स्ट पॉइंट है tents are furnished with beautiful rugs and carpets made by Kyrgyz women.
उस टेंट को सजाने के लिए जो किर्गिज किर्गिज वुमेन है, वो बनाती थी कारपेट है, उसे उस टेंट में रखते थे सजाने के लिए, अच्छा दिखने के लिए। और रैक्स है, बहुत से सजाने के गुड्स मतलब सजाने के प्रोडक्ट्स थे, उन्हें किर्गिज वुमेन बनाती थी, उसे भी ये लोग टेंट्स में रखते थे, ठीक है। Most of the household goods are made of leather such as bottle for carrying milk. वहाँ पर ज़्यादातर जो हाउस होल्ड गुड्स थे, ज़्यादातर जो घरों में यूज़ होने वाले सामान थे, वो किससे बने होते थे? लेदर से, एनिमल्स के एनिमल्स की स्किन से बने होते थे, लेदर से। जैसे जो एनिमल्स लोग पालते थे, ठीक है, उसको कैरी करने के लिए जो मिल्क था उस उन एनिमल्स का, उसे कैरी करने के लिए जो बॉटल थी वो भी किससे बनी होती थी? लेदर से। समझ में आया क्या है, क्या क्या वियर करते थे? हैट्स, कोट्स, लॉन्ग बूट्स जो शिप की स्किन से बनी होती थी। कुछ और नोमैडिक कम्युनिटीज़ थी वो टेंट्स में रहती थी। टेंट्स किस फॉर्म में था? सर्कुलर फॉर्म में। और उस टेंट्स को ढकने के लिए, उसको बनाने के लिए वो एनिमल्स के स्किन और एनिमल्स की वूल है, उसके हेल्प से ये लोग कवर करते थे, ठीक है। और टेंट्स को फर्निश्ड करने के लिए, मतलब उसे सजाने के लिए, टेंट्स को जिसलिए वो अच्छा दिखे, उससे जो किर्गिज वुमेन कारपेट्स बनाती थी और रग्स बनाती थी, ठीक है, ये सब सजाने के प्रोडक्ट्स हैं, कारपेट्स हैं, ठीक है, उन सबको क्या करती थी किर्गिज वुमेन बनाती थी और इसी को ये लोग टेंट्स में रखते थे। और क्या है, और ज़्यादातर जो हाउस होल्ड गुड्स थे वो किससे बने होते थे? लेदर से। जैसे बॉटल, मिल्क कैरी करने के लिए बॉटल, ठीक है, ये सब किससे बने होते थे? लेदर से। यहाँ तक समझ में आया? ये क्या था? Temperate grassland. हमारा temperate grassland कंप्लीट हुआ, यहाँ तक समझ में आ गया होगा। अब हम नेक्स्ट लेक्चर में टुंड्रा रीजन या फिर टैगा रीजन पढ़ेंगे, ठीक है। ये क्या था? Temperate grassland. Thank you for watching this lecture.